सभी का tech study ITI YouTube channel पर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड BEL की तरफ से ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए फाइनली यहाँ पे एक परमानेंट जॉब की रिक्रूटमेंट आ चुकी है नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट में, टेक्नीशियन सी की पोस्ट पे। तो आइए देखते हैं इसका डिटेल नोटिफिकेशन। एंड अगर आप फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल होते हैं देखने के बाद तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, आपको हम चैनल पे फॉर्म भरने का वीडियो भी आज के डेट में उपलब्ध करा देंगे शाम तक, जिससे आप स्टेप बाय स्टेप अपने मोबाइल फ़ोन से आसानी से फॉर्म भर सकते हैं। ये भर्ती निकाली गई non executive recruitment BEL Hyderabad unit की तरफ से। आगे भर्ती के बारे में पूरी डिटेल देखेंगे। यहाँ से आप एप्लीकेशन फ़ी पे कर सकते हैं, यहाँ से एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं, यहाँ पे नोटिफिकेशन का पूरा डिटेल है, सारी चीज़ें आपको फॉर्मेट सब कुछ यहाँ मिल जाएगा। बट आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट, प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते जिससे वीडियो सभी तक नहीं पहुँच पाती, तो लाइक वाला बटन जरूर दबाइएगा। और चैनल पर नया सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। ऐसी सभी अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए अगर आपने tech study ITI Telegram channel नहीं ज्वाइन किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। आइए देखते हैं यहाँ पे डिटेल नोटिफिकेशन। आप देख सकते हैं ये भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की तरफ से जारी हुआ डिटेल नोटिफिकेशन है। ये electronic warfare naval system SBU जो है हैदराबाद यूनिट, वहाँ के लिए वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें पहली पोस्ट है इंजीनियरिंग असिस्टेंट EAT की। इसमें थ्री इयर्स का डिप्लोमा मांगा गया है। एंड डिप्लोमा किस ब्रांच में मांगा गया, तो डिप्लोमा मांगा गया आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में। बारह सीट है टोटल इसमें, तो इसमें डिप्लोमा कैंडिडेट्स फॉर्म भर सकते हैं। पे स्केल आपका चौबीस हज़ार पाँच सौ इनिशियल बेसिक होगा, यानी अप्रॉक्स पैंतीस से चालीस हज़ार के आसपास आपकी सैलरी आएगी। नेक्स्ट है पोस्ट यहाँ पे टेक्नीशियन सी की, जिसमें आपने टेंथ पास किया हो plus ITI plus one year का या तो अप्रेंटिसशिप हो, या आपने दसवीं के बाद थ्री इयर्स का अप्रेंटिसशिप किया हो। तो एक्चुअल में थ्री इयर्स का अप्रेंटिसशिप नहीं होता, टू इयर्स का अप्रेंटिसशिप होता है एंड वन ईयर एक्सपीरियंस लिया जाएगा। यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड की पंद्रह पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल की यहाँ पे दो सीट है। कैटेगरी वाइज अगर आप ब्रेकअप देखें तो अनरिजर्व में छः, ईडब्ल्यूएस में दो, ओबीसी में चार, एससी में दो, एसटी में एक। अनरिजर्व में सभी फाइट कर सकते हैं, तो आप लोगों के लिए सीट एक तरह से ज़्यादा मानी जाएगी जो रिजर्व कैटेगरी में आते हैं। यहाँ पे अनरिजर्व की एक है, ओबीसी की एक है, तो एससी एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स होंगे वो अनरिजर्व में अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात करें यहाँ पे पे स्केल की, तो पे स्केल जो रहने वाली बेहतरीन होगी, इक्कीस हज़ार पाँच सौ आपका इनिशियल बेसिक होगा, जिसमें आपको अप्रॉक्स इन हैंड सैलरी जो है thirty two thirty five thousand से ऊपर ही बनने वाली, क्योंकि इस समय आपका जो डीए है वो अप्रॉक्स फिफ्टी परसेंट आपको मिलेगा, बाकी अदर अलाउंसेस आपको मिलेंगे। Other facilities like medical facility, child education facility, housing facility, ये सब कुछ यहाँ पे आपको मिलती है। बहुत ही बेहतरीन नौकरी होने वाली है, तो जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं आप लोग मौका बिल्कुल मत छोड़िएगा। जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है, जिसमें बीकॉम या बीबीएम वाले कैंडिडेट्स फॉर्म भर सकते हैं। तीन सीट यहाँ पे भी जारी की गई है। इसके आगे अगर बात करें एज लिमिट की, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट्स फॉर्म भर सकते हैं। एज लिमिट की अगर बात करें टेक्नीशियन सी में अट्ठाईस साल है, ओबीसी एससी एसटी में छूट आपको मिल जाएगी, एससी एसटी को पाँच साल, ओबीसी को तीन साल की।
यहाँ नीचे आपको छूट वाला जो क्राइटेरिया वो भी दिया गया। पीडब्ल्यूडी में 10 साल की आपको छूट मिल जाती है। अगर पीडब्ल्यूडी में भी रिजर्व कैटेगरी है तो वो ऐड हो जाता है फिर आपका। अब फॉर्म भरने का प्रोसेस की बात करें उससे पहले एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हमने ऊपर ही आपको बता दिया, मिनिमम 18 साल एज लिमिट होनी चाहिए। परसेंटेज की यहाँ बात की गई है कि आपका जो क्वालिफाइंग एग्जाम है उसमें आपका मिनिमम 60% होना चाहिए E W S general O B C का, और S C S T category के केस में वो चीज़ होनी चाहिए आपकी 50% के एग्रीगेट, ठीक है। इसके बाद नीचे आप आइए, एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, वही अप्रेंटिसशिप मांगा गया है। एक चीज़ यहाँ जो इसेंशियल कर दिया गया है, इसकी वजह से ऑल इंडिया कैंडिडेट्स एक तरह से देखा जाए तो फॉर्म नहीं भर पाएंगे, बट ऊपर देखिए किस तरह से आपको बनाया जाता है कि आप ऑल इंडिया कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे लिख दिया गया registration in Telangana employment exchange is essential. The employment exchange registration should be valid and active is as on the last date of applying for the post. The expired inactive employment exchange registration card will be not considered, will not be considered. तो ये एक कहीं ना कहीं खेल हो जाता है यहाँ पे, हर बार होता है BEL में, जिससे कैंडिडेट डिसअपॉइंट होते हैं। ऊपर ये लिखने का क्या मतलब है कि इंडियन सिटीजन अप्लाई कर सकते हैं, अगर नीचे आपने एक और क्राइटेरिया दे रखा है, इसको आपको ऊपर ही दे देना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका तेलंगाना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, तभी आप लोग फॉर्म भर पाएंगे। सिलेक्शन आपका रिटन टेस्ट के बेसिस पे होगा, 150 नंबर का रिटन टेस्ट होगा, जिसमें आपके जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन और ट्रेड के आपके 100 क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाले हैं। पासिंग मार्क आपको दिया गया, बट इससे कोई मतलब नहीं होता, आपको हायर मार्क्स स्कोर करने होंगे सिलेक्शन पाने के लिए। पार्ट वन पार्ट टू दोनों में कम से कम 35% और रिजर्व कैटेगरी केस में एस सी एस टी में 30% आपको स्कोर करना होगा। पे एंड अलाउंसेस बात ऊपर हो चुकी है। सबसे पहले आपका जो ट्रेनिंग चलेगा डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स का, उनको उस टाइम पे चौबीस हज़ार रुपये मिलेगा। बाद में जब आपका डी ए, एच आर ए ये सब कुछ मिलेगा तो वो तीस परसेंट एनुअल बेसिक का आपका यहाँ पे परक्विजिट भी मिलने वाला है, तो आपकी सैलरी काफ़ी अच्छी बनेगी यहाँ पे। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस आपकी यहाँ पे जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस की ढाई सौ रुपये प्लस अट्ठारह परसेंट जी एस टी होगी। S C S T candidates की कोई फीस यहाँ पे नहीं पे करनी है। पेमेंट आपको स्टेट बैंक कलेक्ट के थ्रू करना होगा। फॉर्म भरने के वीडियो में आपको दिखा देंगे किस तरह से आपको पेमेंट करना है, बट आप लोगों का कमेंट जरूरी है फॉर्म भरने के वीडियो के लिए। यस करके आप लिखेंगे तभी हम यहाँ पे बनाने वाले हैं वीडियो, ठीक है। ये है Official website के लिंक जहाँ पे आप जाके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जिनको आपको यहाँ जरूर पढ़ना चाहिए। नोटिफिकेशन हम टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे, आप लोग वहाँ से एक बार इसको थोरोली रीड कर लीजिएगा। फॉर्म भरने की अगर लास्ट डेट की यहाँ बात करें तो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है 11 जुलाई 2024। उससे पहले पहले आप लोगों को फॉर्म फिलअप कर लेना है। बाकी कोई और डाउट आपका हो तो एक बार कमेंट करके बताइएगा, आपकी पूरी हेल्प वहाँ पे की जाएगी। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।